आज के वीडियो में बात करेंगे THE INDIVIDUAL AND SOCIETY के बारे में। तीन सेक्शन तक पढ़ चुके हैं सब्जेक्ट को। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं सेक्शन 4, या कह सकते हो आप इसको UNIT 4। और UNIT 4 हमारी स्टार्ट होती है CHAPTER 17 से। UNIT 4 की जो थीम है वो बता देता हूँ मैं आपको। UNIT 4 की थीम है VIOLENCE AND WAR। VIOLENCE होता है हिंसा और वॉर होता है युद्ध। यानी कि इस यूनिट के अंदर हम पढ़ेंगे हिंसा और युद्ध के बारे में। हिंसा और युद्ध से क्या प्रभाव पड़ता है मानव जीवन के ऊपर, इसके बारे में हम डिटेल से स्टडी करेंगे इस सेक्शन के अंदर। CHAPTER 17 हमारा है dulce et decorum est. Dulce et decorum est ये एक कविता थी। होरेस नाम के रोमन कवि थे एक होरेस नाम के, उनकी कविता में एक लाइन थी dulce et decorum est. इस लाइन का जवाब WILFRED OWEN ने इसको डिटेल से इस लाइन को एक्सप्लेन किया है कि इस लाइन को चैलेंज किया है इन्होंने अपनी कविता के अंदर कि dulce et decorum est जो लाइन है इसको, इसका जो मतलब है वो मैं आपको डिटेल से बताऊंगा पोएम के अंदर इसका क्या मतलब होता है। और इस लाइन को ही जो एक कवि रहे हैं WILFRED OWEN, इनने इस लाइन को चैलेंज किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। insta पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, आपकी क्वेरी या क्वेश्चन है तो यहाँ पर आप मुझसे पूछ सकते हो, यूज़र नेम आपके सामने है। टेलीग्राम पे जाके आप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें, आपके लिए काफ़ी काफ़ी बेनिफिशियल ग्रुप है। एट द रेट eklavya snatak 1 के नाम से ग्रुप को आप ज़रूर ज्वाइन करें। यहाँ पे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाती है, प्लस आपको वेबसाइट पर जो नोट्स लिखते हैं हम वो पढ़ने के लिए मिल जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं WILFRED OWEN कौन थे। WILFRED OWEN जो थे, इनका जन्म हुआ था 1893 में और ये एक ब्रिटिश सोल्जर थे। वर्ल्ड वार जब फर्स्ट हुआ था, आपको पता होगा वर्ल्ड वार फर्स्ट हुआ था 1914 से 1918 के बीच में, लगभग 5 साल के आसपास ये युद्ध चला था। चार, साढ़े चार साल के आसपास ये युद्ध चला था वर्ल्ड वार फर्स्ट, जो यूरोप और अफ्रीका के अंदर हुआ था। काफ़ी देशों ने इसके अंदर पार्ट लिया था वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के अंदर। तो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के दौरान ये जब ब्रिटिश सोल्जर थे कौन, WILFRED OWEN, इन्होंने फ्रांस में लड़ाई लड़ी थी 1971 में और 1917 में, 1917 में इन्होंने वहाँ पर लड़ाई लड़ी थी फ्रांस में। और किस पद पर रहते हुए लड़ाई लड़ी थी? Lieutenant, as a second lieutenant, second lieutenant के पद पर इन्होंने लड़ाई लड़ी थी। और ये मैनचेस्टर रेजिमेंट से थे। मैनचेस्टर रेजिमेंट आपको पता होगा, डिफरेंट, अ, रेजिमेंट्स में जो टुकड़ियाँ होती है, वो दल जो होते हैं वो बटे हुए होते हैं, तो इनके दल का नाम था Manchester. He spent several days in a bomb crater with the mangled remains of a fellow soldier. देखिए हुआ क्या था इन्होंने कई दिन एक सोल्जर की लाश के साथ बिताए थे, जो कि एक बॉम्ब क्रिएचर के दौरान उस सोल्जर की मृत्यु हो गई थी। और जब उस बॉम्ब क्रिएटर के दौरान ही उसकी मृत्यु हुई थी सोल्जर की, तो उस समय उसके साथ कौन थे? Wilfred Owen. और Wilfred Owen ने कई दिन जो है उस लाश के साथ बिताए थे, जिससे कि उन्हें उनका जो मानसिक संतुलन था वो प्रभावित हो गया था। वो एकदम शेल शॉक्ड हो गए थे। शेल शॉक्ड होता है जब हमें कोई गहरा सदमा लग जाता है तो उसे कहते हैं हम शेल शॉक्ड। तो ये शेल शॉक्ड हो गए थे उस समय जब इन्होंने उस सोल्जर की मृत्यु को देखा था। He was sent to a war hospital, और इस सदमे से उभरने के लिए इनको वॉर हॉस्पिटल के अंदर भर्ती कराया गया था, जो कि ईडनबर्ग के अंदर था। और ईडनबर्ग के इस हॉस्पिटल में ये वॉर हॉस्पिटल था। जब युद्ध, जिन जो युद्ध में घायल हो जाते हैं उनको ऐसे हॉस्पिटल के अंदर रखा जाता है जिसे कहते हैं वॉर हॉस्पिटल, ठीक है। तो ये वॉर हॉस्पिटल था जिनके अंदर इन्हें भर्ती कराया गया था। वहाँ पर इनकी मुलाकात होती हुई सिगफ्राइड और रॉबर्ट ग्रेव्स से। इन दो आदमियों से इनकी मुलाकात होती है उस अस्पताल के अंदर, और इन दो आदमियों ने इनको पोइट्री लिखने के लिए अप्रिशिएट किया, एनकरेज किया, ठीक है, कि आपकी जो पोइट्री है जो आप लिखते हैं वो काफ़ी अच्छी है। इनको काफ़ी ज़्यादा एनकरेज उस समय इनके द्वारा किया गया। Owen Wilfred Wilfred Owen return to the front in 1918, और 1918 में ये ठीक होकर वापसी कर गए थे, ठीक है। और उसी समय 1918 में चार, चार नवंबर को इनकी मृत्यु भी हो गई थी, जब ये युद्ध से वापसी की तरफ आ रहे थे। Owen perhaps the finest of the war poets, और जो ओवन है वो एक बहुत ही अच्छे कवि रहे हैं युद्ध की कविताओं को लिखने में, ठीक है। युद्ध की, युद्ध के दौरान क्या-क्या होता है, युद्ध से क्या प्रभाव पड़ता है मानव जीवन पर, इन सभी चीज़ों पर इन्होंने जो लिखा है वो काफ़ी अच्छा लिखा है और काफ़ी अच्छे ये कवि थे। Most of his poem work published posthumously, और ज़्यादातर जो इनकी कविताएं थी वो इनके मरणोपरांत, इस वर्ड का मतलब होता है मरणोपरांत, ठीक है, इनके मरणोपरांत जो काफ़ी ज़्यादा इनकी जो ज़्यादातर पोएम थी वो पब्लिश हुई। अब हम बात करते हैं पोएम की समरी की। देखिए, in this poem a line from a ode by the Roman poet Horace, dulce et decorum est, dulce M A नहीं आएगा यहाँ पर, एस टी आएगा, dulce et decorum est pro patria mori, ये एक लाइन है जो कि रोमन कवि हॉरेस की कविता की लाइन है, ठीक है। इस लाइन का मतलब होता है it is sweet and proper to die for one's country, यानी कि अपने देश के लिए मरना एक आ, अच्छा होता है, अपने देश के लिए मरना एक गर्व की बात होती है, कुछ इस प्रकार से इस लाइन का मतलब होता है। अब इस लाइन को जो चैलेंज किया है वो किया है किसने? Wilfred Owen ने इस लाइन को चैलेंज किया है अपनी कविता के माध्यम से।
इन्होंने क्या कहा है देखिए, this is a powerful anti war poem which emphasises the brutality of war. ये जो कविता है ये एंटी वॉर कविता है, यानी युद्ध विरोधी कविता है, और ये बताती है कि युद्ध के दौरान जो सैनिकों के साथ घटता है, युद्ध एक क्रूरता भरा, युद्ध युद्ध एक क्रूरता भरी चीज़ है जो कि सैनिकों के साथ जो घटती है, तो युद्ध की जो क्रूरता है उसको इस पोएम के अंदर बताया गया है, इसीलिए इस कविता को एंटी वॉर पोएम का नाम दिया गया है। Thereby undermining the conventional nation of honor and glory associate with wars. और जो चीज़ें भी, जो भी युद्ध के साथ जुड़ा हुआ होता है वो काफ़ी भयावह होता है, वो काफ़ी भयानक होता है, वो काफ़ी क्रूरता भरा होता है, ये पोएम में कवि का कहना है। The poem describe a soldier dying from a poison gas after combat at the front. देखिए होता क्या है इस पोएम के अंदर एक्चुअली में, जब ये जो सोल्जर थे WILFRED OWEN, ये युद्ध से वापसी आ रहे थे अपनी, अपने, अपने दल के साथ, ठीक है, अपने दल के साथ ये वापसी आ रहे थे, और इनके दल के ऊपर एक गैस का, एक जो खतरनाक गैस होती है उसका अटैक इनके दल के ऊपर कर दिया जाता है, ठीक है। एक शेल जो है गैस का वो इनके ऊपर छोड़ दिया जाता है, और उस गैस से इतनी ज़्यादा प्रभावितता फैल जाती है, इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी फैल जाती है कि एक सोल्जर की जो है उस गैस से मृत्यु हो जाती है, क्योंकि वो गैस जो थी वो जानलेवा गैस थी। तो उस गैस से क्या होता है कि एक सोल्जर की मृत्यु हो जाती है इनकी आंखों के सामने ही, WILFRED OWEN की आंखों के सामने एक सोल्जर की मृत्यु हो जाती है गैस के कारण। तो जब वो इस, इसकी मृत्यु को देखते हैं तो वो अंदर से हिल जाते हैं, अंदर से जो उनकी थिंकिंग होती है युद्ध के प्रति वो बिल्कुल चेंज हो जाती है। जो देखिए उस समय क्या होता है कि आप देखिए राष्ट्रीयता अपने आप में होना अच्छी चीज़ है, ठीक है, अपने देश के लिए मरना एक गर्व की बात होती है, लेकिन जब कोई मरता है ना तो उस समय जो उसको देख रहा होता है या जो वो जो इस चीज़ों को सहन कर रहा होता है उनके लिए एक अलग ही चीज़ उनके अंदर होती है। तो WILFRED OWEN एकदम से देख करके उसको जब वो गैस से मर, मर जाता है वो सोल्जर, तो उसको देखकर वो अंदर से काफ़ी ज़्यादा हिल जाते हैं, काफ़ी दुखी हो जाते हैं। A soldier is fatally gassed and he is dying slowly. वो जो गैस से जो सोल्जर मर रहा था वो धीरे धीरे तड़प रहा था, बुरी तरीके से पड़ा पड़ा मर रहा था वहाँ पर वो। ये सब कुछ WILFRED OWEN अपनी आंखों से देख रहे थे। इटन अवे फ्रॉम इनसाइड, और कुछ ऐसा था जो अंदर ही अंदर उसको खा रहा था। Drawing in his own blood, और कुछ ऐसा था कि उसके अंदर उसी का जो खून था वो उसको ये कह सकते हो कि वो अंदर ही अंदर सूखता चला जा रहा था, अंदर ही अंदर उसे कुछ खा रहा था, ऐसा कुछ उसके शरीर के अंदर हो रहा था। किसके शरीर में? जो वो सोल्जर गैस से प्रभावित होकर मर रहा था। The horrifying image of the dying soldier, और जो, जो वो तस्वीर थी डरावनी, जो वो भयावह तस्वीर थी, वो सब कुछ WILFRED OWEN ने उस समय देखा था। Permeates the narrator dreams making him live the nightmare over and over again. और यह सब कुछ जो उसने भयावह सीन जो उसने देखा, ये सीन उसे प्रतिदिन अंदर ही अंदर खाता था, प्रतिदिन अंदर ही अंदर उसके दिमाग में ये कह सकते हैं कि वो पिक्चर जो थी वो उसके दिमाग में ऐसी बैठ गई थी कि वो उसे दिन प्रतिदिन उसको परेशान करती थी। हमेशा वो पिक्चर उसकी आंखों के सामने घूमती रहती थी किस प्रकार से जो वो सोल्जर है वो मरा, तड़पा, कैसे वो तड़प रहा था, कैसे वो मर रहा था। तो वो सब चीज़ें जो है पोइट की जो इमेज, पोइट के जो दिमाग में है वो बार बार वो चीज़ें आती है उसके सामने। The meaning of the poem is firmly established at the end when the narrator says, my friend, you would not tell with such high jest to children. अब जब ये पोएम इस जो, जो ये, अ, लाइन है कौन सी, dulce et decorum est pro patria mori, देखिए इस लाइन के, अ, विरोध में जब कवि इस बात को कहता है कि देखिए दोस्तों तुम्हें नहीं पता है कि युद्ध में जब मारा जाता है कोई तो उसके साथ क्या होता है, और ना ही कोई कवि इस बात को बताना चाहेगा कि किस प्रकार से कोई जब मरता है युद्ध के अंदर तो वो किन चीज़ों का सामना करता है। तो इनका कहना ये था कि युद्ध करने से, युद्ध कोई, युद्ध कोई भी सॉल्यूशन नहीं है, युद्ध कोई भी तरीका नहीं है किसी चीज़ से बचने करने के लिए। इनका कहना ये था कि युद्ध से हमें बचना चाहिए और युद्ध किसी भी देश के लिए अच्छी चीज़ नहीं है। यानी कि कोई भी देश अगर ये सोचता है कि युद्ध एक हीरोइटिक या हीरो वाला मूवमेंट्स है तो आपको इस चीज़ से दूर रहना चाहिए। आपको नहीं समझ में आता कि जो वो हीरो वाला मूवमेंट नहीं है, वो एक ऐसा मूवमेंट है जब कोई इंसान मरता है वो उसी को पता होता है वो क्या-क्या चीज़ें युद्ध के दौरान झेलता है, या फिर एक सैनिक को इस चीज़ की वैल्यू होती है कि वो युद्ध के दौरान क्या-क्या चीज़ों को देख रहा है, कैसे सरकमस्टांसेस को वो फेस करता है, कितनी क्रूरता को जब सामने वाला जो नेशन है जो उससे लड़ाई भरे दुख भरे माहौल में उससे लड़ रहा है तो वो कै-, किन चीज़ों को वो फेस कर रहा है, वो ठीक है कैसी VIOLENCE और को वो फेस कर रहा है, तो वो एक सैनिक ही जान सकता है। तो वो ये कहते हैं कि देखिए कोई भी पोइट, कोई भी नरेटर जो है मेरे दोस्तों, वो तुम्हें नहीं बताएगा, ख़ासतौर से बच्चों को, कि युद्ध के दौरान क्या-क्या क्रूरताएं होती है, क्या-क्या ये चीज़ें होती हैं जो कि बिल्कुल भयावह है, जो कि बिल्कुल गलत है। द ओल्ड लाइट, ये कहते हैं कि देखिए जो पुराना झूठ है वो सब यही फैलाते हैं कि dulce et decorum is pro patria mori, यानी कि इनका कहने का मतलब था सब यही बताते हैं कि अपने देश के लिए मरना एक अच्छी बात है, लेकिन कोई भी ये नहीं बताना चाहता कि युद्ध में जब मारा जाता है कोई सैनिक तो उस पर क्या बीतती है, उसके परिवार पर क्या बीतती है, ये सब कुछ, ये एक ऐसी विडंबना होती है जिसको वो झेल नहीं पाते। ये ऐसे, ये जो टाइटल है ये एक्सट्रीमली हमें एक विडंबना की ओर ले जा रहा है। ये बताना चाह रहा है कि देखिए राष्ट्रवादी होना एक अलग पक्ष है, राष्ट्र के लिए मरना एक अलग पक्ष है, लेकिन जब कोई सैनिक मरता है, जब वो सैनिक उस चीज़ों को सहन करता है, तो वो एक अलग चीज़ है, जो कि इनके कहने में ये था कि वो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इन्होंने इस पोएम में यही बताया है, इस लाइन को इन्होंने चैलेंज किया है कि युद्ध जो है वो किसी भी देश के लिए ठीक नहीं है, कि किसी भी किसी भी व्यक्ति के लिए वो ठीक नहीं है। ये सब चीज़ें जो है कहीं ना कहीं मानवता के जीवन को खतरे में लाती है और मानवता के जीवन को एक विडंबनापूर्ण जीवन जीने से, व्यवस्थापूर्ण जीवन जीने से विवश करती है। तो आज की जो पोएम है यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट पोएम में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।